तो दोस्तो फैनली इंडिया में Realme U1 यहाँ पर लॉंच हो चुका है और मैंने जो आपको खुश दिन पहले बताया था कि आपको यह सब देखने को मिलेगा Realme U1 में आपको परफेक्ट जो है वही देखने को मिला हलाकि प्राइस जो है थोड़ा सा रखा गया है मेरे एकस्प फॉन किल कर सकता है जी हाँ पूरे तरीके से किल कर सकता है अगर आपको जानना है तो आप इस वीडियो को देखते रही है हेलो मेरा नाम है अभीनव आप देख रहे हैं यहाँ एवडिटिंग दोस्तो आपको वीडियो हेल्फू लगे तो लाइक के साथा चैन को सब्सक्राइब कर लिजेगा दोस्तो रियल मी यूवन अगर यहाँ पर कहा जाए तो रियल मी यूवन का यहाँ पर यह जो फॉन है अप्ग्रेड है जी हाँ यहाँ यहाँ पर आपको डिजाइन मिल जाता है कुछ यहाँ पर रियल मी टू प्रोटेसा देखने में लग जाता है 6.3 इंच का यहाँ पर फुल एचीडी प्लस IPS दिस्पले है यहाँ पर आपको डिस्पले में कोर्ण सा प्रट्रक्शन दिया ग फॉड तो यहाँ पर कुछ खास नहीं है फिंगर प्रिंट सेंसर आपको बैक साइड दिया गया है और आगे में आपको 25 में अपिसल का सोनी का एक लेटेस यहाँ पर दिया गया है सेंसर जो की काफी अच्छा कैमरा है माना जा रहा है लेकिन इस कैमरे के साथ आपको का यापर option मिल जाता है लेकिन उस तरह से काम यह नहीं करता है जिस तरह से फ्लैसलाइट काम करता है तो आप इस बात का ध्यान रखें इसमें आपको मिल जाएगा MediaTek का Helio P70 जो कि यहां पर लेटेस्ट चिपसेट है और काफी कमाल का performance आपको मिल जाएगा लेकिन Snapdragon 660 से आपको थोड़ा सा कमी performance मिलेगा इस chipset में जी हां दोस्तों आपको 3GB 32GB मिल जाएगा 4GB 64GB मिल जाएगा 3500 mAh का बैटरी है कोई भी fast charging का support आपको नहीं मिलेगा Micro USB आपको मिल जाता है 3.5 mm audio jack मिल जाता है dual SIM card SD card का slot मिल जाता है तो कुल मिलाकर दोस्तों पैकेज जो है एक यहां पर यह मुझे खराब लगा इस phone में दूसरा आपको यहां पर कहीं भी notification light यहां पर नहीं मिलता है और अभी यहां पर हर एक लोगों को यहां पर notification light का जरूरत है रियल में यहां पर 2 pro में नहीं था तो बहुत सारे लोगों ने complain किया था कि इसका यहां पर कुछ solution आना चाहिए यहां पर मैं माल लेता हूँ को वाटर ड्रॉप नौच है लेकिन आप उसमें एक छोटा सा light देख सकते थे पीछे आपको नीचे आपको काफी ज़्यादा चीन मिलता है उसमें अभी आप notification light दे सकते थे लेकिन यहां पर notification light नहीं दिया गया इस phone के साथ और यहां पर जो ब support point है इसमें आपको काफी कम मिलता है वो है fast charging का support तो है लेकिन आपको यहां पर इसके box में fast charger नहीं मिलता है और किसी नहीं बता है कि fast charging को support करता है enable है या नहीं है दोस्तों यह कुछ point इसमें हुझे कमी लगा लेकिन आपर बता दूँ कि 3500 mh का battery भी है तो आसा कम है लेकिन यहां कुल मिलाकर दीन बर आपको यहां पर फॉन जो है चल जाएगा अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस फॉन में अच्छा ही दोस्तों सबसे पहले बात है यहां पर display आपको काफी अच्छा मिलेगा का quality का display मिलेगा 90% से ऊपर आपको यहां पर display मिल जाएगा आगे की side मे और दोस्तों दीखने में काफी खुबसरत फोन लगता है ये भी एक अच्छा इसका quality है प्रोसेसर भी इस फोन में काफी अच्छा है आपको आप यहाँ पर decent सा performance मिल जाएगा और यहाँ पर सबसे बड़ी बात है कि selfie camera ये काफी अच्छा perform करेगा आप यहाँ पर जो सबसे बड़ी बात है इसका price 3GB 32GB का price रखा गया 12,000 मेरे ख्याल से इसका price यहाँ पर 11,000 या 10,000 रख सकता था Realme जिस तरह से अपने phone का price रखते हैं ये लोग मेरे ख्याल से यहाँ पर इसका 10,000 या 11,000 लोई वेरियंट का रख सकते थे लेकिन यहाँ पर इसका price जो है मेरे ख्याल से 1,000 रुपिये दोनों वेरियंट का रखा गया ज्यादा आप यहाँ पर बात कर लेते हैं कि इसके competition में आपको कौन से phone देखने को मिलेगा यहाँ पर इंडिया में दोस्तों हम यहाँ पर बात कर रहे हैं एसस के Genphone Max Pro M2 की नहीं जी हाँ M2 के बारे मैं आपको पता होगा कि M2 जो है इसको टक्कर देगा लेकिन सेल्फिव में वो कमजोर पर जाएगा लेकिन इसको हर एक मामली में टक्कर देने के लिए हो सकता है Xiaomi इंडिया में लॉंच कर दे अपना एक नया सीरीज वाला स्मार्टफोन जहां तक मुझे पता चला है और आपको भी पता चल जाएगा कुछ दिन में ही Xiaomi Mi 8 Lite को बहुत जल्दी इंडिया में एक नए सीरीज के नाम से लॉंच करेगा जहां तक मुझे यहां पर पता चला है और इस फॉन के बारे में आपको बता ही होगा तो अगर नहीं पता है तो आप मेरा वीडियो देख सकते हो वाई क्या कर रहे हो जाओ मेरा वीडियो देख लो Mi 8 Lite के बारे में आपको हर एक मामली में Real Mi U1 से बैटर मिलेगा Mi 8 Lite और डिजाइन तो काफि कमाल का है बैतरी भी काफि अच्छा है और परफ़ोमेंस ब्रवार को काफि ज़्यादा अच्छा मिलने वाला है सेलफी भी 24 मेगा फिसल का है डिस्पले भी काफी गजब का है तो आप उस फॉन का इंतजार कर सकते हैं अगर आपको जल्दी हया हरवरी नहीं है तो अगर आपके पास कोई फॉन है तो आप काम चलाएए इन दोनों फॉन का इंतजार कीजिए आपको इस फॉन के बारे में आपको कैसा लगा अच्छा लगा बुरा लगा लाइक करके जरूर बताएए उम्मीद आपको वीडियो हेल्फुल लगा होगा थैंकियो फॉर वाचिंग इस वीडियो बाबाई